दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से आपका earn with rk में स्वागत है। दोस्तों आज हम देखेंगे बिटकॉइन 12000 डॉलर को क्रॉस कर सकता है या नहीं कर सकता है, क्योंकि बिटकॉइन बना रहा है एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल, हम लेके चलेंगे उस पर। और दूसरा हम आज बात करेंगे कि बिटकॉइन की डोमिनेंस जो है वो क्या चल रही है। बिटकॉइन की डोमिनेंस से एक बहुत इंपैक्ट पड़ता है अल्टकॉइन के ऊपर। फिर उसके बाद कुछ खबरें लेंगे जिसमें हम आपको बताएंगे कि क्यों हॉलीवुड की बेहतरीन एक अभिनेत्री ने cryptocurrency की फिल्म में काम करने एक्सेप्ट कर लिया है। और एक खबर लेंगे जिसमें हम बताएंगे कि टॉप कंपनियां जो हैं, बहुत बड़ी-बड़ी कॉर्पोरेटेड हाउ, कॉर्पोरेट हाउस हैं, वो किस तरीके से बिटकॉइन में इन्वेस्ट कर रहे हैं। दूसरी खबर लेंगे कि इथेरियम के माइनर किस तरीके से इस समय बहुत प्रॉफिट उठा रहे हैं, जब डीफाई चल रहा था तब उन्होंने कैसे प्रॉफिट उठाया। और खबर लेंगे यूएसए के इलेक्शन के बारे में कि यूएसए का इलेक्शन जो है वो किस तरीके से बिटकॉइन के ऊपर इंपैक्ट डाल सकता है। और एक खबर लेंगे पाकिस्तान की तरफ से कि पाकिस्तान ने जो बैन लगा रखा है बिटकॉइन के ऊपर, cryptocurrency के ऊपर, उस पर क्या स्टेटस चल रहा है और क्या उसमें कोर्ट में क्या होने वाला है। दोस्तों स्टार्ट करने से पहले एक बार आपसे फिर कहूंगा कि अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो इसको लाइक कर दें और इसको शेयर करें अगर ज़्यादा पसंद आता है। और अगर आपने हमारा चैनल जो है वो सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपको हमेशा इसी तरीके की बहुत अच्छी अच्छी वीडियो जो है वो हम लेकर आते रहते हैं, जिससे आपको टाइमली नोटिफिकेशन जो है वो हमारे वीडियो का मिलता रहे। दूसरी बात कहूँगा कि अगर आप ट्रेडर हैं या आप ट्रेडिंग करना चाहते हैं या ट्रेडिंग सीखना चाहते हैं तो हमारा टेलीग्राम ग्रुप में आप ज्वाइन कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिखा हुआ है, उसकी लिंक मिल जाएगी आपको, बिल्कुल फ्री है, तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। तीसरा एक बात और कहूँगा कि हमारा एक टूल है एलीट क्रिप्टो टूल, वो भी ट्रेडिंग सीखने वालों के लिए बहुत बढ़िया है, बहुत अच्छा है। आप जाके उस एलीट क्रिप्टो टूल में बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो सीख सकते हैं, समझ सकते हैं। चाहे आप नए हों cryptocurrency में, चाहे पुराने हों, तो आप इसको भी फ्री ऑफ कॉस्ट जो है वो ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि मार्केट में बहुत पैसे लेते हैं, 70-80 डॉलर जो ले रहे हैं इस टूल को बेच रहे हैं लोग बाग, तो हम अभी आपको इसको बिल्कुल फ्री दे रहे हैं। तो दोस्तों चलते हैं आज के चार्ट के ऊपर, बिटकॉइन के चार्ट के ऊपर बात करेंगे कि किस तरीके से सिमेट्रिकल ट्रायंगल जो है वो बन रहा है और क्या कह रहा है ये सिमेट्रिकल ट्रायंगल बिटकॉइन के प्राइस के बारे में। आप देख सकते हैं ये मैंने एक चार्ट बना रखा है और चार्ट में आप देख रहे हैं कि सिमेट्रिकल ट्रायंगल बन रहा है और इससे क्या हो रहा है, जो हमें पता लग रहा है कि बिटकॉइन ने बहुत अच्छा मूव लिया, 11,400 के आसपास इस समय बिटकॉइन चल रहा है और जो इसकी रेजिस्टेंस है अभी दोस्तों वो करीबन 12,000 के आसपास है, लेकिन बिटकॉइन जो है वो मुझे नहीं लगता कि 12,000 पर रुकेगा, ये 12,400 तक जा सकता है जिस तरीके का ग्राफ में प्रेडिक्शन हो रहा है वो मैं बता रहा हूं आपको। तो करंट अभी जो रेजिस्टेंस चल रही है वो 11,600 के आसपास है और जो टारगेट है हमारा बिटकॉइन का वो 11,600 है। 11,600 के बाद ये कुछ करेक्शन ले सकता है, लेकिन लॉन्ग टर्म में ये ऊपर जाना ही जाना है। दोस्तों आप लेके चलते हैं आपको बिटकॉइन के डोमिनेंस के बारे में बताता हूं कि आप देखिए बिटकॉइन के डोमिनेंस का मैंने चार्ट खोल दिया है और आप देख रहे हैं कि अभी डोमिनेंस जो है वो करीबन साइडवेज चल रही है दोस्तों, और जब तक डोमिनेंस जो है वो बिटकॉइन की कम नहीं होगी, मैं आपको पहले भी बता चुका हूं वीडियो में, तो जब तक बिटकॉइन की डोमिनेंस कम नहीं होगी, जब तक बिटकॉइन की डोमिनेंस 58, 57 के आसपास नहीं पहुंचती, तब तक अल्ट कॉइन में दम नहीं पड़ेगा। मैं आपको पहले ही बता चुका हूं, क्योंकि जितना भी फंड है वो बिटकॉइन में जब सरक जाता है तो अल्ट की हालत पतली हो जाती है। इसीलिए अभी जो अल्ट हैं वो बहुत अच्छा प्रदर्शन नहीं कर रहे हैं, आप देख रहे होंगे मार्केट में, क्योंकि अभी जो है बिटकॉइन में डोमिनेंस जो है वो भी बड़ी है। दोस्तों आप भी इस टूल को यूज कर सकते हो। ये मैंने अपना एलीट क्रिप्टो टूल खोल रखा है, आप देख रहे होंगे। आप इसमें जाके आराम से सीख सकते हैं। ये सारे हमने ट्रायंगल्स के बारे में बता रखा है, इसमें चार्ट्स के बारे में आपको बता रखा है, इसके वीडियो भी पड़े हुए हैं, तो आप जाके इसमें समझ सकते हैं, सीख सकते हैं, देख सकते हैं, बार-बार इसको समझ सकते हैं। तो आप जाइए और एलीट क्रिप्टो टूल में रजिस्टर कीजिए, आपके लिए बिल्कुल मुफीद और बिल्कुल नया ये साबित होगा। दोस्तों अब लेते हैं कुछ खास न्यूज़ जो आपको सुनना बहुत ज़रूरी है। और पहली जो न्यूज़ है वो है हॉलीवुड की तरफ से। और आपको पता होगा हॉलीवुड की एक बहुत ही मशहूर एक्ट्रेस हैं, अभिनेत्री हैं, जिनका नाम है केट विंसले। और केट विंसले ने अभी एक फिल्म जो है वो साइन की है जिसका नाम है फेक। और ये फिल्म जो है ये बन रही है वन कॉइन के ऊपर। आपको पता ही होगा कि वन कॉइन ने एक बहुत बड़ा स्कैंडल किया था, बहुत बड़ा स्कैम किया था, जिसमें बिलियंस डॉलर जो है वो लोगों के चंपत लगे थे, मतलब उनके गायब हो गए थे। तो मैं आपको बताऊं कि इसको जो इसकी एक किताब लिखी है, इस पर एक बुक लिखी है जिनका नाम है जैन मैक एडम और डगलस थॉमसन। उन्होंने एक बुक लिखी है और इस बुक के ऊपर जो है वो ये फिल्म बन रही है जिसमें इतनी बड़ी अभिनेत्री ने काम करना एक्सेप्ट कर लिया है। दोस्तों इस फिल्म को जो बना रहे हैं उनका नाम है मैक आडम, और मैक आडम ही थे जिनके साथ ये फ्रॉड हुआ था, बहुत बड़ा फ्रॉड हुआ था। उन्होंने इसमें अपनी किताब में ये पूरा विवरण जो है वो सारा लिखा है।
एक कहानी के रूप में। तो मैक आडम जो है वो इस फिल्म के प्रोड्यूसर भी हैं। तो दोस्तों देखते हैं बहुत ही जल्दी ये फिल्म जो है वो पर्दे पर आएगी, हॉलीवुड के पर्दे पर आएगी और उम्मीद है कि आप लोगों को भी देखने को ये मिलेगी। अगली खबर लेके चलता हूं। अगली खबर बहुत अच्छी आ रही है और आपने पिछले दिनों एक खबर सुनी होगी, अगर नहीं सुनी होगी तो मैं आपको बता देता हूं। ट्विटर के मालिक जो हैं जिनका नाम है जैक डोर्सी और उनकी एक दूसरी कंपनी है स्क्वायर, और उसने अपनी कंपनी का जो है करीबन एक परसेंट फंड जो है वो बिटकॉइन में लगा दिया है। दोस्तों ये खबर बनती है बहुत ही बड़ी। आपको बताऊं कि ट्विटर जो है वो बहुत बड़ी कंपनी है, बहुत बड़ी सोशल मीडिया है और उसकी ही एक सिस्टर कंसर्न है, एक उसकी ही कंपनी है स्क्वायर, जिसमें उसने करीबन 50 मिलियन डॉलर के बिटकॉइन जो है वो खरीदे हैं जैक डोर्सी ने। और मैं आपको बताऊं और भी बहुत सारी कंपनियों ने बिटकॉइन जो है वो खरीदने में लगे हुए हैं। आप देख रहे होंगे कि बहुत सारी कंपनियां जो हैं वो धीरे-धीरे करके बिटकॉइन में जो है इन्वेस्टमेंट कर रही हैं। कॉर्पोरेट कंपनियां जो हैं वो बिटकॉइन में आ रही हैं और धीरे-धीरे उसमें इन्वेस्ट कर रही हैं। तो मैं आपको बताऊं कि ये जो पब्लिक कंपनियां हैं ये बिटकॉइन को अडॉप्ट कर रही हैं, एक तरीके से रिजर्व एसेट्स के रूप में उसको रख रही हैं। मैं आपको एक लिस्ट दिखाता हूं और लिस्ट में आपको बताता हूं कि जो बहुत बड़ी कंपनियां हैं, बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं, उन्होंने कितने कितने बिटकॉइन जो है वो रिजर्व कर रखे हैं। सबसे पहले आपको पता होगा कि एक कंपनी है माइक्रो स्ट्रेटजी इंक, इसने करीबन अड़तीस हजार दो सौ पचास बिटकॉइन जो है वो अपनी पॉकेट में रख लिए हैं। उसके बाद है गैलेक्सी डिजिटल होल्डिंग, इसने करीबन सोलह हजार छह सौ इक्यावन बिटकॉइन जो है वो होल्डिंग कर रखे हैं। उसके बाद आता है स्क्वायर का नाम, जैसे मैंने आपको बताया इसके पास है करीबन चार हजार सात सौ नौ बिटकॉइन। और ऐसी बहुत सी कंपनियां हैं जैसे हट माइन क्रॉप है, राइट ब्लॉकचेन है, डिजिटल एक्स है, ग्रे स्केल है। जैसे आपको पता होगा ग्रे स्केल बिटकॉइन ट्रस्ट करके बहुत बड़ी कंपनी है, उसने भी काफी सारे बिटकॉइन जो खरीद रखे हैं। तो कुल मिला के पांच लाख अठानवे हजार दो सौ सैंतीस बिटकॉइन जो है वो खरीदे जा चुके हैं बड़ी-बड़ी कंपनियों के द्वारा। ये तो नोटेड है और जो अननोटेड है उसका पता नहीं कितने बिटकॉइन और खरीदे हैं। तो आप देख रहे होंगे कि जब बहुत बड़ी-बड़ी कंपनियां, कॉर्पोरेट हाउसेज जो है, पब्लिक कंपनियां बिटकॉइन को खरीदने के लिए आगे बढ़ रही हैं तो हंड्रेड परसेंट जो है वो बिटकॉइन आगे बढ़ेगा, आगे जाएगा और कीमत कहां तक जा सकती है कुछ नहीं कह सकते। जैसे मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि एक महाशय ने कहा था कि वन ट्रिलियन डॉलर भी एक बिटकॉइन की कीमत हो सकती है। तो दोस्तों वन ट्रिलियन डॉलर तो नहीं, लेकिन हाँ ये है पचास हज़ार डॉलर या एक लाख डॉलर भी अगर कीमत हो जाती है तो बिटकॉइन की बहुत बड़ी हम ये एक सीमा रेखा मानेंगे, एक लिमिट मानेंगे और इसमें बहुत सारे लोग जो हैं करब करोड़पति और अरबपति बन जाएंगे। दोस्तों अगली खबर लेता हूं और अगली खबर आ रही है इथेरियम की माइनिंग की तरफ से और इथेरियम के माइनर्स की बल्ले बल्ले हो गई है पिछले डिफाई का जब से बूम चला है तब से, और उन्होंने चार लाख पचास हजार इथेरियम जो है वो पिछले दिनों माइन किए हैं इथेरियम माइनिंग माइनर्स ने। दोस्तों, जैसा मैं पहले भी आपको बताता रहा हूं, बहुत सारे लोग मुझसे क्वेश्चन पूछते हैं कि सर माइनिंग में क्या फ़ायदा होगा, तो हमेशा ध्यान रखिए कि माइनिंग का फ़ायदा जो है वो कॉइन के प्राइस और ब्लॉकचेन की डिफ़िकल्टी के ऊपर डिपेंड करता है। तो आप देख रहे होंगे कि ethereum miners ने बहुत ही अच्छा प्रॉफिट किया है पिछले दिनों, जब से डीफाई जो है पीक पर आया है तब से उन्होंने नेटवर्क में जब से फीस बढ़ी है तब से बहुत ही अच्छा फ़ायदा किया है। चार लाख पचास हज़ार इथेरियम जो है वो कम से कम टोटल उन्होंने कमाए हैं माइनर्स ने। अगली खबर लेता हूं। अगली खबर जो है वो यूएस की तरफ से है और आपको बताऊं कयास ये लगाए जा रहे हैं कि यूएस में बहुत ही जल्दी, जैसे आपको पता है इलेक्शन आने वाले हैं, तो इलेक्शन का क्या इंपैक्ट पड़ेगा cryptocurrency के प्राइस के ऊपर, बिटकॉइन के प्राइस के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ेगा। तो दोस्तों, जो बहुत सारे एक्सपर्ट हैं उनका कहना है कि अगर चुनाव जो है वो एक तरफा हुआ, अगर चुनाव एक तरफा हुआ, मतलब अगर ट्रंप जो है वो एक तरफा जीत रहे होंगे तो बिटकॉइन और cryptocurrency के प्राइस पर कोई भी बहुत बड़ा इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। और अगर ये कांटे की टक्कर हुई, और अगर ये दोबारा सुनिएगा ये बात मैं तो आपको बता रहा हूं कि अगर कांटे की टक्कर हुई तो बिटकॉइन और गोल्ड का प्राइस हमेशा की तरह बहुत ही बढ़ेगा। तो दोस्तों, ये बहुत बड़े एक्सपर्ट का कहना है जो मैं आपको बता रहा हूं कि अगर कांटे की टक्कर हुई ट्रम्प्स के साथ और लोगों की जो भी और राजनीतिक पार्टियां हैं उनकी, तो बिटकॉइन के प्राइस और गोल्ड के प्राइस जो है वो हंड्रेड परसेंट बढ़ेंगे। दोस्तों, अगली खबर लेता हूं। अगली खबर जो है वो पाकिस्तान की तरफ से आ रही है और आपको पता होगा 2018 में पाकिस्तान की जो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान है उसने बैन कर दिया था बिटकॉइन और अल्टकॉइन को बैन कर दिया था कि कोई भी ट्रांजैक्शन वहां नहीं हो सकती। दोस्तों, बिल्कुल ठीक वैसे ही जैसे यहां रिजर्व बैंक ने बैन लगा दिया था इंडिया के अंदर कि आप कोई भी ट्रांजैक्शन जो है वो बैंक के थ्रू नहीं कर सकते, सेम वही कहानी हुई थी पाकिस्तान के अंदर। वहां भी स्टेट बैंक जो है, वहां की जो नेशनल बैंक है, उसने वहां बैन कर दिया था cryptocurrency को। तो अभी जो कहानी चल रही है वो ये चल रही है कि पाकिस्तान के हाई कोर्ट में इसको चैलेंज किया गया है और वहाँ के जो जस्टिस हैं, जस्टिस मोहम्मद इकबाल कुलरोह करके नाम है जिनका, उन्होंने कहा है कि बिटकॉइन और अल्टकॉइन को बैन करने का कोई मकसद नहीं बनता, ये उनके जज ने भी माना है। और वहाँ जो है वो ठीक हमारे हिंदुस्तान की तरह ही वहाँ मुकदमा चल रहा है और बहुत जल्दी ही वहाँ वर्डिक्ट आ जाएगा, बहुत ही जल्दी जजमेंट आएगा कि क्या वहाँ cryptocurrency बहुत लंबे समय तक बैन हो सकती है नहीं हो सकती है। तो मैं ये बात अपने पाकिस्तानी दोस्तों के साथ भी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, क्योंकि बहुत सारे मेरे जो सब्सक्राइबर हैं वो पाकिस्तानी भी हैं, तो मैं आप लोगों से कहूँगा कि क्या वहाँ चल रहा है, किस तरीके की सिलसिला चल रहा है, आपको अगर ज़्यादा पता है, जहाँ तक मुझे पता है वो मैंने बताया, अगर आपको ज़्यादा पता है तो आप हमें कमेंट कीजिए और कमेंट करके बताइए कि पाकिस्तान में cryptocurrency और बिटकॉइन की क्या चल रही है कहानी और वहाँ के हाई कोर्ट में किस तरीके की जजमेंट की तैयारी चल रही है, किस तरीके की लड़ाई वहाँ जो है वो आप लोग लड़ रहे हैं। तो दोस्तों ये थी आज की खबरें और जाने से पहले एक बार फिर आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर हमारा वीडियो पसंद आता है तो लाइक कर दें, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत मेहनत करनी पड़ती है और आपका एक लाइक जो है वो हमारी मेहनत को एक सपोर्ट देता है, उत्साह देता है। और दूसरा, अगर आपने हमारा चैनल जो है वो सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि आपको टाइमली जो है वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती है और आप उसको टाइमली देख सकते हैं। दोस्तों इंस्टेंट अपडेट के लिए आप हमारा ट्विटर हैंडल जो है वो आप ज्वाइन कर सकते हैं, उसकी लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। और आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप जो है वो तो आप ज्वाइन कर ही लीजिए, क्योंकि वो आपके लिए बहुत ही काम की चीज़ है, तो उसकी लिंक भी जो है वो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो दोस्तों इसी के साथ विदा चाहते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।